अगर तृशंकू सरकार बंती है तो आप क्या बनना चाहेंगे? लीड करेंगे याली सिम बनना चाहेंगे लीड करेंगे, पार्टी जिसको बनाएगी तो पार्टी का नेने होता है विदायक दल का नेता होता है हमारे कोई जेब मैसे बीजेपी और कॉंग्रेस की तरह परची तरह नहीं निकलेगे और उस तरह शंकू के अंदर सबसे एहम रोल जोगा जन्जाएक जन्दापाटी जैसे लोग सभाज चुनाव के नतीजों ने पूरे देश को चौकाया था ठीक उसी तरह से इस बार हरियाना विधान सबाच चुनाव के नतीजों ने भी सब को हैरान कर दिया हरियाना के पिछले विधान सबाच चुनाव यानि 2019 में खेल करने वाले दुश्यन चोटाला तब किंग मेकर बनकर उबरे थे और पार्टी बनाने के एक साल के अंदर ही भाजपा सरकार के साथ गड़ बंधन करके डेपटी सीम पर तक पहुंचे थे लेकिन इस बार इस बार तो जनता खाता तक नहीं हो पाया हालात इतने खराब रहे कि उनकी जमानत तक जब्त हो गई जेजीपी का एक भी केंडिडेट ना तो जनता के दिल में अपनी जगा बना पाया और ना ही चुनाव जीत पाया नमस्कार मैं हूँ आपके साथ संजीव चोहान तो पिछले कुछ महीनों से हर्याना के पूर्व मुख्यमंत्री वुपेंद्र हुड़ा हर मंज से कह रहे थे कि कॉंग्रेस आ रही है और बीजेपी जा रही है लेगर उनके तमाम बयान और दावे हवा हवाई हो गये कॉंग्रेस समेथ तमाम विपक्षिदलों के तमाम प्रयासों के बाद भी हर्याना में वो चमतकार हो गया जिसकी किसी ने कलपना भी नहीं की थी क्योंकि ऐसा पहली बार हुआ है जब राज में किसी सरकार ने हैट्रिक लगाई हूँ जियां लगातार तीन बार सरकार बनाकर हर्याना में बीजेबी ने इतिहास रच दिया है और साथ ही कई बड़े नेताओं के सियासत पर भी पूर्ण विराम जैसा लगा दिया है उनी में से एक है हर्याना के पूर्व डेपिटी सीम दुशियंत चोटाला जिनके साथ सबसे बुरी बनी है क्योंकि एक वक्त था जब जननायक जनता पार्टी बनाने वाले दुशियंत चोटाला सियासत में आने के एक साल के अंदर ही किंग मेकर बनकर उगरे थे और सीधे डेपिटी सीम पर तक पहुँचे थे लेकिन पाच सार बाद ही उनके पाउं से सियासी जमीन किसक गई हालात ये हैं कि ना तो वो खुद चुनाव जीत पाए और ना ही उनकी पार्टी के दूसरे उमीद पाई पिछले चुनाव में दस सीटों पर जीत दर्च करने वाली जेजेपी इस बार खाता तक नहीं कोल पाई और ये हाला तो तब हैं कि विदान सबाद चुनाव से कुछ महेंने पहले तक दुश्यन चौटाला खुद डेपटी सीम पत पर काबिस थे लेकिन भाजपा से हुई खटपट ने सारे समीकरण बदल कर रखिये पहले बीजेपी, जेजेपी का गटबंदन तूटा फिर सारे अपने साथ छोड़ गया लेकिन इसके बाद भी दुश्यन चौटाला के इरादों में कोई कमी नहीं आए थी श्रेष्ट वारत को दिये एक इंटरव्यू में तो उन्होंने पूरे भरोसे के साथ कहा था कि जेजेपी की नर्सरी से निकलने वाले नेता जब बड़ी पार्टियों में जा सकते हैं तो समझ लीजे हमारी पार्टी चुनाओं में क्या नहीं कर सकती इससे जदा आप क्या ट्रेनिंग कराएंगे प्लेयर्स की इसका मलब तो मारी नर्सरी अच्छी है और नर्सरी अच्छी होगी तो पोदा अच्छा होगा यहां तक कि दुशन चोटाला पूरी तरह से आश्वस्थ होकर अपनी जीत का दावा कर रहे थे लेकिन उनके तमाहम दावों की हवा निकल गई जिस नायब सैनी को दुशन चोटाला कुछ मेहने पहले कच्छा खिलाडी बता रहे थे उसी नायब सैनी ने उन्हें कच्छा देकर आज घर पर मिठा दिया देखा जाए तो सैनी अभी उनको ज़्यादा वक्त नहीं हुआ और मनोहलाल खटल आगे केंद्र में तो कैसे आप काट कर पाएंगे उनकी चुनाव है चुनाव वोशनाओं पर वादों पर मुद्दों पर लड़े जाते है पॉलिटिकल पार्टीज की कमियों को दिखाया जाता है गिनवाया जाता है मेरी कमी मेरे विरोधी यूज करेंगे उनकी कमियां मैं यूज करेंगे जब हम जनता के बीच में जाएंगे और वोटर को कन्विंस कर पाएंगे तब तो वोट डालेगा ना और 5 अक्टूबर को जब वोट डलेगा वो तैय करेगा कि हर्याना का नेतर तो किसके हाथ में है वो कहते हैं ना अति आत्म विश्वास अक्सर इंसान को ले डूपता है कुछ ऐसा ही लगता है दुशन चोटाला के साथ भी हुआ उन्हें लगता था कि 36-36 साल के दो युवानेता जरूर हर्याना की राजनीत को नया आयाम दे सकेंगे लेकिन वैसा कुछ भी हो ना सका हमारा 55% वोटर हर्याना प्रदेश का लड़का लड़की आज युवा है मैं 36 का हूँ, चंदर्शेकर 36 का है दोनों युवा प्रदेश को युवा नित्रतव देंगे हमारा टार्गेट यह है किसान कमेरी की लड़ाई लड़ेंगे क्या खेती करने वड़ा एक कम्मुनिटी का आज यार जाती का आदमी खेती करता है आज हाट से मेहनत करने वड़ा आदमी हर community से आता है गास्ट वोट अगर matter नहीं करता तो चंशेखर के साथ alliance करने की जरूरत क्या थी एक और एक 11 हाद दो यूवा साथ खड़े होकर आगे बढ़ रहे हैं यही तो ताकत है आपको बता दें कि हर्याना का बनने का दम भरने वाले दुशन चोटारा ने हर्याना की उचाना कला सीट से हुंकार भरी थी लेकिन चुनावी मैधान में वो सबसे last यानि पांचवे नंबर पर रहे गए उन्हें पांच हीजदी से भी कम वोट मिले दुशन उन्यताओं में शुमार हो गए जिनकी जमानत जब्त हो गई उचाना कला सीट पर बीजेपी के देवेंदर अत्री बाजी मार गए जबकि दूसरे नंबर पर कॉंग्रेस के ब्रिजेंदर सेंग रहे तीसे नंबर पर दो निर्दली उम्मीदवार रहे और इस तरह से हर्याणा के पूर्फ डेप्री सीएम लुड़क कर पांचमे नंबर पर पहुंच गया इतनी बुरी हार के शायद दुशन चोटाला या उनके पईवार ने भी कभी सपने में भी कल्पना नहीं कियो उनके चाचा का हाल भी कुछ ऐसा ही उनका इनेलो नेता अभय चोटाला ये जनाब भी लगातार हर्याणा में बदलाओ की बात कर रहे थे बसपा के साथ गडबंधन करके प्रदेश में सरकार बढाने का हाथ देख रहे थे लेकिन उनके सपनों पर भी हर्याणा की जनता ने पानी फेड़ दिया पूरी 90 सीटे जीतने का दावा करने वाला इनेलो बसपा गडबंधन दो सीटों से भी आगे नहीं बढ़ पाया अभय चोटाला भी अपनी एलनाबाद सीट तक नहीं बचा पाया अब लेकिन ऐसा भी नहीं है कि चोटाला परिवार की नरसरी से निकले हर नेता का अंजाम ही इतना बुरा हुआ हूँ परिवार से आने वाले दो नेता ऐसे भी हैं जो इस चुनाव में चोधरी देविलाल की विरासत को खत्म होने से बचा पाये उनमें से एक हैं खुद अभे चोटाला के बेटे अरजुन चोटाला जो रानिया से अपनी सीड बचाने में कामियाब होए और दूसरे हैं आदित देविलाल चोटाला जो डबवाली से जीते हैं तो इस तरह से दोस्तों कहा जा सकता है कि हर्याना की राजनीत में पूर्फ डेप्टी पीम देविलाल चोटाला की राजडेतिक विरासत विलुप तो होते होते रह गई इस ख़बर के बारे में आपके क्या है राय हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं नमस्कार